नमस्कार दोस्तों, हमारे कर्मों का फल एक दिन जरूर मिलते हैं। जैसा हम कर्म करेंगे वैसा ही परिणाम देखने को मिलेंगे हमें अपने जीवन में। यदि अच्छा कर्म करेंगे तो अच्छा होंगे और यदि बुरे करेंगे तो बुरा होंगे। अगर आप किसी के साथ गलत करते हैं तो आपके साथ भी गलत होगा। जब हम गलती कर रहे होते हैं तब हमें इस बात का एहसास नहीं होती है। उस समय यह बात हमें समझ नहीं आती है, लेकिन देर से ही सही कर्मों की सजा जरूर मिलती है। आप इससे कभी बच नहीं सकते। जो आपने किया है उसका अंजाम आपको हर हाल में भोगना ही पड़ेगा। एक राज्य में एक राजा हुआ करता था। उस राजा के दो पुत्र थे जो कि आपस में उनकी बनती नहीं थी। दोनों ही अपने सत्ता को हासिल करना चाहते थे। राजा अपने पुत्रों के बीच लड़ाई देखकर चिंतित रहने लगे। उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि किसे इस साम्राज्य उत्तराधिकारी बनाए जाएं। बड़ा पुत्र देव अपने माता पिता का बहुत सेवा करता था और यही छोटे बेटे मेव को इन सब में कोई रुचि नहीं थी। एक दिन राजा अपने समस्याओं को लेकर महात्मा के यहाँ जाता है और वहां पहुंचकर अपने सारे परेशानियों के बारे महात्मा बुद्ध से कहता है, हे बुद्ध, कर्मों का फल कैसे मिलता है? अगर बुरे कर्मों का फल मिलता है तो अच्छे कर्म कैसे किए जाते हैं? मेरे दोनों ही पुत्र मेरे सत्ता को लेकर मेरे मरने से पहले ही सत्ता पर अपना कब्जा करना चाहते हैं। इसे लेकर सदैव इन दोनों लड़ाई होते रहते हैं। मैं क्या करूं जिससे उनमें सब ठीक हो जाए? महात्मा बुद्ध उनके बातों को सुनकर मुस्कराए और कहा, अब मैं जो बातें आपको सुनाने जा रहा हूं इसे आप ध्यानपूर्ण से सुने। कुछ साल पहले यही समस्या के बारे में एक पुरुष ने मुझसे एक सभा में पूछा था, जो कि मैंने उसे एक कहानी के माध्यम से समझाने की कोशिश की थी। गौतम बुद्ध ने कहा, मैं तुम्हें एक कहानी सुनाता हूँ, तुम इसे ध्यान से सुनो। महात्मा बुद्ध अब अपनी कहानी की शुरुआत की। बहुत समय पहले की बात है। राज और राजेश नाम के दो भाई एक गांव में रहते थे। राजेश अक्सर राज को देखकर जलता था क्योंकि राज स्वभाव से बहुत अच्छा था। उसके दिल में सबके लिए दया और आदर भाव था। राजेश का स्वभाव ऐसा था कि उसके दिल में दूसरों के लिए कोई दया नहीं था। वह हमेशा दूसरों का अनादर करता और नुकसान पहुंचाते रहता था।
धीरे धीरे काफी वक्त गुजर गया। राज और राजेश के माँ बाप इस दुनिया में नहीं रहे। राज ने खूब अच्छे से उनका अंतिम संस्कार किया। वह गांव वालों को भोजन के लिए आमंत्रित किया और ब्राह्मणों को दान दक्षिणा देकर विदा किया। वह हर साल अपने माता पिता की बरसी पर ब्राह्मणों को भोजन कराता और दान देता। यह सब चीजें राजेश को पसंद नहीं आती थी और वह राज से जलते रहता था। एक बार अपने माता पिता की बरसी पर राज ने अपने राज्य के राजा को आदर सत्कार के साथ बुलाया और राजा के सामने ब्राह्मणों और पूरे गांव को खाना खिलाया, ब्राह्मणों को दान भी दिया ताकि उसके माता पिता स्वर्ग में खुश रह सकें। तभी राजा ने श्यामू से पूछा, तुम्हारा भाई तुम्हारे माता पिता के लिए इतना कुछ करता है, तुम ऐसा क्यों नहीं करते हो? क्या तुम्हें यह समझ नहीं आता कि तुम भी अपने माता पिता के लिए कुछ कर सकते हो? राजेश ने कुछ नहीं कहा और चुपचाप वहां से चला गया। उसे गुस्सा आ रहा था क्योंकि राजा ने उसकी बेइज्जती की और वह राज से अपने अपमान का बदला लेने का सोच रहा था। अगले दिन ढोंग करना शुरू करता है, नगर के सामने जोर जोर से चीखने लगता है। मेरे माँ बाप मेरे सपने में आए थे, वह स्वर्ग में खुश नहीं है कि कोई वहां जाकर उन्हें खाना बनाकर खिलाएं, वो तभी खुश रहेंगे। उन्होंने मुझसे सपने में कहा था, राज को मेरे पास भेज दो, वह उनकी बहुत सेवा करता है, वह इसके साथ बहुत खुश रहेंगे। राजा कहते हैं, यह तो अच्छी बात है, लेकिन इसके लिए तो राज को मरना पड़ेगा। राज को यह सब समझ आ गया था कि यह सब केवल उसे फंसाने की चाल है, लेकिन वह फिर भी कहता है, चलो इस बहाने सेवा करता हूँ। और उसने मरने के लिए तैयारी करना शुरू कर दी। वह राजा से कहता है, महाराज, आप अगले दिन नदी किनारे एक नाव का बंदोबस्त कराएं। मैं नाव से कूदकर नदी में अपनी जान दे दूंगा और फिर स्वर्ग में जाकर अपनी माँ बाप की सेवा करूंगा। राजा ने कहा, ठीक है, अगले दिन इन सभी चीजों की व्यवस्था कर दिया जाएगा। राज नदी में कूद जाता है और सारे गांव वालों को पता चल जाता है कि राज अब इस दुनिया में नहीं है। अब वह स्वर्ग की ओर चला गया है माता पिता की सेवा करने के लिए। राजेश बहुत खुश था कि उसका इकलौता भाई दुनिया में नहीं रहा। जो भी जमीन है अब वह सब मेरा है, मैं ही इसका मालिक बनूंगा। धीरे धीरे काफी दिन गुजर चले। एक दिन अचानक से राजा के दरबार के बाहर राज बैठा होता है और जोर जोर से रो रहा होता है।
राजा के सिपाही उसे दरबार में ले जाते हैं और पूछते हैं, यह चमत्कार कैसे हुआ? तुम जिंदा कैसे हो? तब राज बताता है, मैं स्वर्ग में गया था, मैंने देखा मेरे माँ बाप अभी भी खुश नहीं है, वो मेरे पर गुस्सा हो रहे थे और कह रहे थे, तुम्हें तो खाना बनाने भी नहीं आता, तुमसे अच्छा तो राजेश हैं जो तुमसे अच्छा खाना बना लेता है। तुम जाओ और उसे भेज दो। राजा राजेश को बुलाते हैं और सारी बातें बता देते हैं और कहते हैं, तुम्हारे भाई ने माता पिता के लिए इतना त्याग किया है, अब तुम्हारी बारी है। क्या तुम उनके लिए ऐसा कुछ नहीं कर सकते? राजेश को ना चाहते हुए भी ये सब करना ही पड़ता है। अगले दिन फिर से सारी तैयारी किया जाता है। राजेश घर आकर सोचता है, मैं वहां जाऊंगा ही नहीं, अगले दिन शहर छोड़कर कहीं चला जाऊंगा। फिर राज ने राजा को सारा सच बताया। वास्तव में वह जिंदा कैसे बचा? उसने पहले ही मछुआरे से बात कर ली थी जिससे उसकी जान बची और वह एक महीने तक नगर से दूर रहा था, फिर सही समय पर राज्य में लौट आया। वह यह सब केवल इसलिए किया क्योंकि वह राजेश को एक सबक सिखाना चाहता था। इधर राजेश शहर छोड़कर जाने का योजना बना चुका था। अपने योजना के अनुसार वह रात के अंधेरे में ही घर छोड़कर भाग जाता है। वह घर छोड़कर कुछ दूर गया ही था कि तभी राजा के दो सैनिकों की नज़र उस पर पड़ती है और उसे रोकने की प्रयत्न करते हैं। राजेश और सैनिकों के मध्य हाथापाई और लड़ाई शुरू हो जाती है। राजेश गुस्से में आकर एक सैनिक के सिर पर पत्थर से मारता है। सिर पर चोट लगने से उसकी मौत हो जाती है। यह सारी बातें जब राजा को पता चलती हैं, वह राजेश को माफ करने वाले ही थे। अब वह और गुस्सा हो जाते हैं राजेश पर और क्रोध में आकार मृत्युदंड सुना देते हैं। अगली सुबह उसे नाव से धक्का देकर मारने का आदेश जारी कर दिया जाता है। उसको उस आखिरी समय पर अपनी गलती का एहसास होता है कि जिंदगी के अंतिम वक्त में भी उसने लोगों का बुरा ही किया। उसे भी अपने जीवन के आखिरी पलों में गलती का एहसास होता है, पर वो कहावत तो सुनी होगी, अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत, और पछतावे के साथ उसे अपनी जान से हाथ धोना पड़ता है। कहानी खत्म होने पर गौतम बुद्ध उस राजा को समझाते हैं, कर्मों का फल ऐसा ही होता है।
बुरे इंसान को आखिरी वक्त तक सही और गलत का पहचान नहीं होता। जिंदगी ऐसे ही नहीं चलती, जिंदगी समझने की चीज है जिसे हर व्यक्ति को समझनी चाहिए। फिर महात्मा बुद्ध ने बोला, अच्छे कर्म को बनाने से पहले हमें इस बात पर ध्यान देने की जरूरत है कि आखिर अच्छे कर्म बनने का पहला पड़ाव क्या है। मनुष्य के द्वारा किए जाने वाले सभी कर्म उसके विचारों से बनते हैं। हमारी सकारात्मक या नकारात्मक सोच विचारों को जन्म देती हैं और वही विचार कर्म बनाते हैं। इस तरह सोच सकारात्मक होने पर ही अच्छे कर्मों का निर्माण हो सकता है। फिर उस राजा ने पूछा, पाप का फल कब मिलता है? तब महात्मा बुद्ध ने कहा, पाप का फल किए गए कर्म पर निर्भर करता है। अगर आप किसी के साथ गलत करते हैं तो आपके साथ भी जरूर गलत होगा। जब तुम दूसरों के लिए अच्छा करते हो तो बदले में तुम्हारे साथ भी अच्छा होता है।
बोला कुछ नहीं। तब गुरु
ने कहा, तुम्हारा ध्यान अपने वश में नहीं है हो और तुम्हें लगता है कि तुम्हारे साथ बुरा नहीं होगा।
जब तुम किसी दूसरे का बुरा करते तुम्हारा मन स्थिर नहीं था।
तुम गहरे मन से उस दृश्य को देखे नहीं।
यह भी हो सकता है उस वक्त वह व्यक्ति बोला हो कैसे गुरुजी?
तुम्हारे साथ कुछ बुरा ना भी हो, लेकिन कभी न कभी इसका हर्जाना तुम्हें भुगतना ही पड़ता है।
देखो भाते जिस प्रकार पत्थर ऊपर जाता है और पुनः लौटकर वापस आया, उसी प्रकार पाप भी है।
इसलिए तुम्हें किसी के साथ बुरा करने का कोई अधिकार नहीं है, क्योंकि कर्मों का फल कभी न कभी मिलता जरूर है।
यदि तुम किसी के साथ करोगे, वह बुद्ध के बातों को सुनकर राजा बोला।
पाप तुम्हारे साथ भी होगा। किसी न किसी रूप में। गुरु की बातें को सुनकर व्यक्ति बोला, जब मैं अपने सत्ता को हासिल किए थे, मेरे चिंताएं दूर करने के लिए से ही राजा हुआ था।
महाराज मुझसे भी बुरे कर्म हुए धन्यवाद गुरु जी मैं भी धोखे से मैं सदैव अब से इन बातों का ध्यान रखूंगा।
मैं पहले एक सैनिक हुआ करता था, परंतु मेरे अंदर के लालच ने मुझसे ये करने के लिए मजबूर कर दिए।
धन्यवाद गुरु जी अपने मेरे आंखें खोल दी।
मैं सदा आपके बातों का अनुसरण करूंगा।
आज मेरा वही कर्म लौट रहा है।
दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि यह कहानी आप सभी को जरूर पसंद आया होगा।
दोस्तों उम्मीद करता हूं कि यह इस कहानी से जरूर कुछ न कुछ सीख मिले होंगे।
यदि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करें।
वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को
आपके एक लाइक मुझे बहुत मोटिवेट करते हैं। शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो अभी तक तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करें।
यदि अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो तुरंत इस।